हमने उसको घंटों मोटिवेट किया, हमने उसको घंटों मोटिवेट किया, तब जाकर मोटी ने अपना वेट किया। हमने उसको घंटों मोटिवेट किया, तब जाकर मोटी ने अपना वेट किया। मैंने उसके, उसने मेरे अब्बे को भुल भुलेखे अंडर एस्टीमेट किया। और बंदा बैठकर चुबारे पर ठंडी आहें भरता है, बैठकर चुबारे पर ठंडी आहें भरता है, तुमसे लाख चंगा है, कुछ ना कुछ तो करता है। लड़कियों को लड़कों के ताड़ने की रीज़न है, नेचुरल सा मसला है, घोड़ा घास चरता है। पहली बार लड़कों को घोड़ा बनने पर इतना खुश होते देखा है। बैठकर चुबारे पर ठंडी आहें भरता है, तुमसे लाख चंगा है, कुछ ना कुछ तो करता है। लड़कियों को लड़कों के ताड़ने की रीज़न है, नेचुरल सा मसला है, घोड़ा घास चरता है। और इस मौसम बरसात में देखो साढ़े सात की होया, मी बरसा था अद्धा घंटा कोठा दो दिन चोया। पलट के दूल्हा ऐसा भागा फिर नहीं वापस आया। सुबह सवेरे दुल्हन ने जब अपने मुंह को धोया, पलट के दूल्हा ऐसा भागा फिर नहीं वापस आया। सुबह सवेरे दुल्हन ने जब अपने मुंह को धोया, शादी वाले दिन वो लड़की आखिरी बार थी रोई, बाद में लड़का कुल हयाती बांगे मार के रोया।
शादी वाले दिन वो लड़की आखिरी बार थी रोई, बाद में लड़का कुल हयाती बांगे मार के रोया। और बंदा हो जाता है पज़ल चुबारे पर, बंदा हो जाता है पज़ल चुबारे पर, रहते हैं दो दर्जन चवल चुबारे पर। वो अनवर साहब कराची मुशायरा हो रहा था क्रीक क्लब में, तो मैंने जब कहा कि रहते हैं दो दर्जन चवल चुबारे पर, तो पीछे से एक साहब खड़े हो गए, भाई साहब ये चवल का क्या मतलब है? जी मेरे तो जी पाँव थले से ज़मीन निकल गई। और मैंने कहा भाईजान ये जो चवल है ये पंजाबी का ऐसा लफ्ज़ है कि इसका मफहूम पंजाब में पंजाबियों को नहीं समझाया जा सकता, आप कराची में पूछ रहे हो। तो मैंने कहा ये जो चवल है दिखाया जा सकता है, समझाया नहीं जा सकता। बंदा हो जाता है पज़ल चुबारे पर, रहते हैं दो दर्जन चवल चुबारे पर, छह कुड़ियां हैं खिड़की वाले कमरे में, अल्लाह का है खासा फजल चुबारे पर। और तीन शेर के बैठे बैठे अचन चेते नवी पसूड़ी पड़ सकती है, बैठे बैठे अचन चेते नवी पसूड़ी पड़ सकती है, काले पूंड की खैर है लेकिन शहद की मक्खी लड़ सकती है। बीवी ऐसा गोरख धंधा है जो पल्ले पड़ नहीं सकता। ये इधर वालों के लिए शेर। बीवी ऐसा गोरख धंधा है जो पल्ले पड़ नहीं सकता, कल जिस बात पे खुश थी आज वो उसी गल पर लड़ सकती है। और ज़ौजा माजदा, इसमें हैरानी की क्या बात है, ज़ौजा का नाम माजदा हो सकता है ना। ज़ौजा माजदा वो जासूस है जो दो मिनट के अंदर अंदर दिल की सतवीं तह के अंदर बैठी गल को फड़ सकती है। और ये गज़ल के बे फजूल सी गाल पर अड़ कर सुते रहे, तुपे पए पए सड़ गए सड़ कर सुते रहे, बेगम ने दबकाया तो वो काबर कर गलत ट्रेन पे चढ़ गए चढ़ कर सुते रहे।
ਰਾਤੀਂ ਡਾਕੂ ਪਿੰਡ में ਹੂੰਝਾ ਫੇਰ ਗਏ, ਪਹਿਰੇ ਵਾਲੇ ਡੰਡੇ ਫੜ ਕਰ ਸੁੱਤੇ ਰਹੇ। और डिगे थे आसमान से अड़े खजूर में हम, बस फिर उस खजूर में अड़ कर सुते रहे। बीवी से डर कर भागे तो दो दिन तक बेबे के कमरे में ਵੜ कर सुते रहे। उसके गंजे कोने सर की याद में हम रंगले पलंग का पावा फाड़ कर सुते रहे। और फेरी उसने हमसे अखियां परसों से बैठ रही हैं मुंह पर मक्खियां परसों से, पेंजा चाड़ा उसके चारों भाइयों ने, सेक रहे हैं दोनों वखियां परसों से। और एक और गज़ल के वो जिस वैगन अंदर बैठी हम भी उसमें नास कर बह गए। वो जिस वैगन अंदर बैठी हम भी उसमें नास कर बह गए। सीट पे पहले सात बंदे थे, हम भी अठवें फंस कर बह गए। वो जिस वैगन अंदर बैठी हम भी उसमें नास कर बह गए। सीट पे पहले ही सात बंदे थे, हम भी अठवें फंस कर बह गए। दफ्तर के बाहर नोटिस था, बिला इजाज़त बहना मना है। तो वीसी साहब का ऑफिस हो सकता है जैसे। दफ्तर के बाहर नोटिस था, बिला इजाज़त बहना मना है। हमने बड़ी चालाकी की थी, अपने आप को ਦੱਸ कर बह गए। कमर का कसना सुनते थे, फिर एक दिन सोचा कस कर देखें। कमर का कसना सुनते थे, फिर एक दिन सोचा कस कर देखें। खोला ਕਸਿਆ, कस कर खोला, फिर दोबारा कस कर बह गए। और गर्दन गर्दन है और पोटा पोटा ही होता है। गर्दन गर्दन है और पोटा पोटा ही होता है। खरा हमेशा खरा है, खोटा खोटा ही होता है। नए निज़ाम की बड़कें सुनते उम्र गुजर गई सारी। ਵੱਡਾ ਹਰ ਥਾਂ ਵੱਡਾ, छोटा छोटा ही होता है। और लुच्चे को समझाया प्यार से सिफर नतीजा निकला। हमने ये आजमाया सोटा सोटा ही होता है। पहले ਉਧਰੋਂ फिर ਇਧਰੋਂ, अब फिर खड़ा है ਉਧਰੋਂ। पब्लिक तंग है लेकिन लोटा लोटा ही होता है।
अच्छा, कोई एक दो ऐसे ज़रा गैर सियासी चीज़ें भी मैंने कहा सुना दी जाएं। एक कता कि वोटर भावें भाड़ में जाए लेकिन वोट को इज्जत दो। वोटर भावें भाड़ में जाए लेकिन वोट को इज्जत दो। नया बयानिया इतना पॉपुलर होया कि माफ़ी है। बनी गाला वाले पूछते फिरते हैं ये रायविंड में, वोट को और भी इज्जत दें या इतनी इज्जत काफ़ी है। और इसी के साथ एक छोटी सी नज़म है, नज़म का उन्वान कोई नहीं और इसका अगर किसी करेक्टर से कोई मुशाबहत हो तो वो भी महज़ इत्तेफाकन होगी। वैसे इस नज़म में अल्हम्दुलिल्लाह करेक्टर भी कोई नहीं है। तो बगैर उन्वान के एक नज़म कि बड़े औखे मसले का मुश्किल से हमने जो एक हल निकाला, बड़े औखे मसले का मुश्किल से हमने जो एक हल निकाला, तो अग्यों से उस हल के नखरे ये देखो, लगा पूछने हो कि वो लाल पीला व नीला व काला, मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। और एक अनवर साहब एक गज़ल है, कोई दो चार शेर, अरे बदुआइया किस्म की गज़ल है। हुस्न की तोप का गोला मारा तेरा कख ना रहे, हुस्न की तोप का गोला मारा तेरा कख ना रहे, तुझ पर गिर जाए कुतबी तारा तेरा कख ना रहे। बैंकिंग कौंसल वाले तेरी हर शै कुर्की कर दें, चढ़ जाए तुझ पर कर्जा पारा तेरा कख ना रहे। दिल की चोरी के इल्ज़ाम में पुलिस का छापा पड़ जाए, फड़िया जाए टब्बर सारा तेरा कख ना रहे। दिल की चोरी के इल्ज़ाम में पुलिस का छापा पड़ जाए, फड़िया जाए टब्बर सारा तेरा कख ना रहे। और सारी गज़ल सुना कर भी नहीं साड़ा दिल का मुक्या, साडा है बस कोई नारा तेरा कख ना रहे। और हमको ठंडा मीठा पाला पैड़ा लगता है।
हमको ठंडा मीठा पाला ਭੈੜਾ लगता है, ਜਿਵੇਂ कपाह में कटा काला ਭੈੜਾ लगता है। सालम टांगा करके बंदा उसके घर जब पहुंचे, ਅੱਗਿਓਂ ਬੂਹੇ पर हो ताला ਭੈੜਾ लगता है। ਮੁੰਡੇ ਖੁੰਡੇ बेशक हमको चाचा ताया कह लें, ਕੁੜੀ कहे अगर हमको लाला ਭੈੜਾ लगता है। ਮੁੰਡੇ ਖੁੰਡੇ बेशक हमको चाचा ताया कह लें, ਕੁੜੀ कहे अगर हमको लाला ਭੈੜਾ लगता है। हमको उसकी ਨਿੱਕੀ ਸਾਲੀ ਚੰਗੀ लगती है, उसका ਚਪਣ ਕੱਦੂ ਸਾਲਾ ਭੈੜਾ लगता है। और दिल में मेरे हो गया चीर कमीना सा, नज़र का खींच कर मारा तीर कमीना सा। वैसे उसका सारा ही ਟੱਬਰ ਸ਼ੋਹਦਾ था, लेकिन उसका ਵੱਡਾ ਵੀਰ कमीना सा। ਦੁਰ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ रांझे की इस हरकत पे, अपने साथ वो ले गया हीर कमीना सा। ਮਾਪੇ उसके जिन ਕਢਵਾਣੇ लाए थे, ਕੁੜੀ को ਕੱਢ के ले गया पीर कमीना सा। और नवंबर का महीना है, जनाब इकबाल के हवाले से दो क़तात आखिर में, एक क़ता जनाब इकबाल की ज़मीन में जो हमारी मौजूदा अमन अमान की सूरत हाल है उस पर, कि एक ही सफ़ में पढ़ी दोनों ने यूं ईद नमाज, एक ही सफ़ में पढ़ी दोनों ने यूं ईद नमाज, कुर्ता पहने हुए महमूद था, जैकेट में अयाज। एक ही सफ़ में पढ़ी दोनों ने यूं ईद नमाज, कुर्ता पहने हुए महमूद था, जैकेट में अयाज। दूर तक सब ने सुनी ज़ोर से एक ठा की आवाज़, फिर वहाँ बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। और आखिर में एक क़ता है, अब चले जी कर्नल साहब का आ, मैं फरमाइश नहीं कहूँगा, दोस्त हैं, हुक्म है कि उसका रिश्ता ना होने का बायस उसका अब्बा था, उसका रिश्ता ना होने का बायस उसका अब्बा था। सब हैरान थे उसने ऐसा अब्बा कहाँ से ਲੱਭਾ था।
उसका रिश्ता ना होने का बायस उसका अब्बा था। सब हैरान थे, उसने ऐसा अब्बा कहाँ से लभा था। और समझ नहीं आती बत्ती तारें वो किससे बख्शाए, उसकी माँ तो फीडर थी और सूखे दूध का डब्बा था। उस जगह पर काफ़ी लोग की मन्नतें मांगने पहुँचे, पिछले वरे जहाँ पर हमने मोया कुकड़ दबा था। और आखिर में एक कता, वो जनाब इकबाल की अशफाक भाई एक नज़म है, टहनी पे किसी शजर की तन्हा बुलबुल था कोई उदास बैठा। तो ये भी जुगनू और बुलबुल का मुकालमा है, लेकिन ज़ाहिर है जनाब इकबाल के ज़माने के जुगनू और बुलबुल फ़लसफ़ियाना गुफ्तगू करते थे। हमारे ज़माने के जो जुगनू और बुलबुल हैं, क्योंकि वो हमारी सोबत में रहते हैं, इसलिए वो लोकल किस्म की गुफ्तगू मसाइल जो हैं मौजूदा उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। जुगनू और बुलबुल मुकालमा चार मिसरे कि जुगनू बोला लोफर पंछी अधी रात को शाख पे बैठे हैं। जुगनू बोला लोफर पंछी अधी रात को शाख पे बैठे हैं, घर जाकर तू सौ मर ले के रात ये इतनी तती कोई नहीं। बुलबुल बोला घटिया कीड़े तुझको जुगतें सूझ रही हैं, तेरी दुम पर यूपीएस है, साढ़े घर में बत्ती कोई नहीं।